सर्दी का मौसम चल रहा है, लेकिन चंद्रशेखर आजाद कृषि विश्वविद्यालय ने पिछले 50 वर्षों के मौसम में होने वाले बदलाव पर जो स्टडी की है उस पर गौर करना बेहद ज़रूरी है, क्योंकि असमय गर्मी, असमय सर्दी और असमय बारिश अब मौसमी चक्र को बदलाव की ओर बढ़ाती जा रही है। हमारे साथ चंद्रशेखर आजाद कृषि विश्वविद्यालय के मौसम वैज्ञानिक डॉक्टर एस एन पांडे हैं, उनसे बात कर लेते हैं क्या अध्ययन हुआ है और मौसम का चक्र कैसे दिख रहा है। पांडे जी, ये बताइए कि 50 सालों की जो स्टडी हुई है, कैसे मौसम मौसम के अवधि में और मौसम और ऋतुओं में बदलाव देखा जा रहा है?
देखिए, अब जो जलवायु परिवर्तन की वजह से जो एक्सट्रीम इवेंट्स हो रहे हैं, जो भी मौसम की घटनाएँ हैं वो चरम पे होती हैं। अगर सर्दी पड़ती है तो पहले तो गर्मी रहती है, फिर एकदम तीन दिन के अंदर इतनी सर्दी होती है, टेम्परेचर छः छः डिग्री एक दिन में, चौबीस घंटे में छः डिग्री टेम्परेचर गिरते हैं।
ऐसा पहले होता था?
नहीं, पहले तो इस तरह की घटनाएँ नहीं होती थी। और बारिश होती है तो दो घंटे के अंदर सत्तर मिलीमीटर बारिश होती है। जिस तरह की हमारा जो डाटा है हमारे यहाँ पिछले पचास साठ साल का, उसको देखने पर ये पता लग रहा है। और ऋतुओं में क्या हो रहा है, बारिश के दिन कम हो रहे हैं। बारिश के दिन कम होने से क्या हुआ है कि हमारी खेती पे बहुत नुकसान हो रहा है। पानी आठ आठ दिन धीमे धीमे पानी बरसता था तो उससे वाटर कंजर्वेशन होता था नंबर एक, और फसलों के लिए वो बहुत बेहद फायदेमंद रहता था।
ऋतुओं की शिफ्टिंग आप कह रहे हैं?
हाँ, जैसे अब की बार आपने देखा होगा कि पूरे दिसंबर लास्ट तक सर्दी बिल्कुल नहीं हुई, और फिर जनवरी या लास्ट डे ऑफ दिसंबर के बाद टेम्परेचर एकदम गिरने शुरू हुए और चरम पे पहुंच गए, यहाँ तक कि चार डिग्री दो डिग्री तक टेम्परेचर आ गए। और इसके बाद हुआ क्या, मैक्सिमम टेम्परेचर ज़्यादा रहे, और जब मैक्सिमम टेम्परेचर और मिनिमम टेम्परेचर में जितना डिफरेंस होता है वो ना खेती के लिए अच्छा है ना ह्यूमन की हेल्थ के लिए अच्छा होता है, दोनों।
फोर्स मैच्योरिटी, फोर्स मैच्योरिटी
इसके बाद क्या हुआ, पिछली बार एकदम गर्मी टेम्परेचर बढ़ गए, बत्तीस से आ गए फोर्टी टू, थर्टी एट और फोर्टी तक टेम्परेचर पहुंचे। इससे क्या हुआ कि फसलों में फोर्स मैच्योरिटी हो गई, हमारा प्रोडक्शन कम हो गया, हमारे दानों की क्वालिटी गिर गई, उनकी चमक खत्म हो गई। ये सारी चीज़ें, बारिश के दिन कम हो गए, हमारे हीट के दिन बढ़ गए, जितने ज़्यादा होती है कि फोर्टी के ऊपर फोर्टी टू टेम्परेचर चल रहा है, और जब फोर्टी फोर के आसपास टेम्परेचर होता है तो वो लगातार हमारे ह्यूमन की बॉडी के लिए हम लोग हैबिचुअल नहीं हैं, तो वो नुकसानदायक होता है। और जो
इसीलिए इसीलिए ज़्यादा मौतें भी हो रही हैं।
हाँ, इसीलिए आप देख रहे हैं कि इतनी सर्दी में यहाँ करीब तीन सौ चार सौ मौतें तो सब कार्डियोलॉजी में रिकॉर्ड है, जिस तरह से न्यूज़पेपर बता रहे हैं, देखी गई हैं। तो होता क्या है कि जब एक्सट्रीम इवेंट्स हो रहे हैं, हम लोग जो मरीज होते हैं, चाहे वो ब्लड प्रेशर के हों, चाहे वो शुगर के हों या कोलेस्ट्रॉल के हों, तो इनको क्या होता है, इनको थोड़ा एहतियात बरतना चाहिए। उसमें होता है क्या, लोग एहतियात नहीं बरतते हैं और मोटरसाइकिल या बाहर से निकल जाते हैं तो उनके ब्रेन हेमरेज और हार्ट अटैक की संभावनाएं बढ़ जाती हैं।
ऋतुओं का चक्र जो बदल रहा है उससे क्या ऋतुएं कौन कौन सी ऋतुएं की अवधि कम होती जा रही है?
जिस तरह ऋतुओं के चक्र बदलने में यह है कि शिफ्टिंग हो रही है कि अब सर्दी आगे शिफ्ट हो रही है, गर्मी भी शिफ्ट हो रही है। इस तरह से हम लोग जो वैज्ञानिक हैं वो अब जो वैरायटी ला रहे हैं वो हीट टॉलरेंट वाली वैरायटी।
एक अध्ययन आप लोगों ने ये भी किया था कि जो छह ऋतुएं होती थी उनमें से तीन ऋतुएं लगभग गायब सी हो गई। कौन कौन सी ऋतुएं?
बिल्कुल, जैसे पहले वसंत ऋतु होती थी तो वसंत ऋतु गायब होती जा रही है, वसंत आता ही नहीं है, सीधे गर्मी से सीधे सर्दी आ जाती है, जिसको हम लोग सुहावनी सर्दी कहते थे, सुहावना मौसम कहते थे, अब वो नहीं आता है। गर्मी रही और गर्मी के बाद तुरंत सर्दी हो गई। इसी तरह जो तापमान बढ़ रहे हैं, हीट के दिन बढ़ रहे हैं, बढ़ते जा रहे हैं हीट वेव के दिन लगातार। आप हमारा डाटा देखिए, आपको डाटा सामने लगा हुआ है जिसमें हीट वेव के दिन भी बढ़े हैं और हमारे लगातार जाने भी जा रही हैं, वो भी डाटा हमारे पास है। तो और खेती के लिए भी सबसे बड़ी बात है, अगर हमारी खेती में अगर इस तरह से जलवायु परिवर्तन का असर पड़ेगा तो निश्चित खाद्यान्न उत्पादन कम होगा और खाद्यान्न का संकट
डॉक्टर साहब ये बताइए ये बताइए कि सर्दी दिसंबर में पड़ी नहीं, बर्फबारी हुई नहीं पहाड़ों में, लेकिन गलन भरी सर्दी, रिकॉर्ड तोड़ सर्दी तो पड़ रही है।
देखिए, यही अब की बार 9 या 10 वेस्टर्न डिस्टरबेंस अभी तक आ चुके, लेकिन कोई भी डिस्टरबेंस अभी तक इतना आज 18 तारीख या 19 तारीख है नहीं आया है, लेकिन जो अब अगला आ रहा है शायद वो ज़्यादा बर्फबारी दे सकता है, ऐसी उम्मीद करी जा रही है। और अभी तक जो खेती के लिए सोना बरसता था, जिसको हम महावट कहते हैं, वो अभी तक गंगा के मैदानी भागों में 2 मिलीमीटर बारिश भी हमारे पूर्वी Uttar Pradesh और मध्य Uttar Pradesh में दर्ज नहीं की गई है। इस समय नॉर्मल बारिश 5 से 6 मिलीमीटर होनी चाहिए थी, जो अभी तक नहीं हुई है। 2 या 3 मिलीमीटर किन्हीं किन्हीं जिलों में, पश्चिमी जिलों में दर्ज की गई।
बिना बर्फबारी के गलन वाली ठंड के क्या कारण?
और बना, बिना बर्फबारी के गलन वाली ठंड लगातार है। इससे समुद्र के जो तापमान बढ़ते हैं और लानीना का इफेक्ट होता है वो भी आ रहा है।
तो मौसम के चक्र में, ऋतुओं के चक्र में बदलाव हो रहा है। चंद्रशेखर आज़ाद कृषि विश्वविद्यालय ने जो स्टडी करी है उस स्टडी के मुताबिक काफ़ी ज़्यादा परिवर्तन देखने को मिल रहा है। क्लाइमेट चेंज, ग्लोबल वार्मिंग भी इनके बड़े कारण हैं। कानपुर से कैमरामैन पंकज निगम के साथ रतीश त्रिवेदी, ABP Ganga.